Hello everyone, welcome again to Ramanujan school of studies. चलिए आज है Lecture-8 करेंगे और इसमें मैं बस क्वेश्चन करने वाला हूँ average acceleration, average and instantaneous acceleration पे। So Lecture-8 is, uh, question time. Okay, so दो क्वेश्चन करेंगे। क्वेश्चन आप पहले आप, आपके पास फ्लैश हो जाएगा, आप वीडियो को पॉज करके पहले क्वेश्चन सॉल्व करें। क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है वेल एंड गुड है, आंसर आप कमेंट बॉक्स में बताएं, बताएं और उसके बाद रिज्यूम करेंगे वीडियो देखेंगे। यहाँ पे देखिए जो क्वेश्चन सॉल्व करेंगे बहुत, uh, कॉन्सेप्चुअल वे में सॉल्व करेंगे, देखेंगे एक एक चीज को बहुत ही, अ, धीरे धीरे हम लोग करेंगे जिससे कि आपको सारा कुछ समझ में आए। क्वेश्चन क्या रहा है, the velocity of a particle moving along x axis varies in time according to the expression. तो we x का एक्सप्रेशन गिवन है, ठीक है, we x velocity का एक्सप्रेशन गिवन है, ध्यान से देखेंगे किसके टर्म में, टाइम के टर्म में। So this is 40 minus 5 t square, ये टाइम के टर्म में गिवन है। So this is metre per second square, sorry metre per second square नहीं आएगा, यहाँ पे स्क्वायर नहीं करेंगे, ठीक है, metre per second, where t is in second. तो देखिए यहाँ पे एक्स एक्सिस में हम लोग टी इन सेकेंड लिए टाइम, और यहाँ पे जो वाई एक्सिस में हम लोग यहाँ पे जो है एक एक पोर्शन ये 10 यूनिट कर ले तो ये 50 हो गया, तो वाई एक्सिस में हम लोगों ने Velocity ले लिया। ओके, अब क्वेश्चन क्या रहा है, फाइंड, हमें फाइंड करना है average acceleration in the time interval 0 से 2। तो 0 से 1 सेकेंड 2 सेकेंड, इस टाइम इंटरवल के बीच में एवरेज acceleration क्या होगा, और बी पार्ट कह रहा है determine the acceleration at t is equal to 2। तो दोनों चीजें एवरेज acceleration भी पूछ रहा है और किसी particular instant of time that is t is equal to 2 पे Instantaneous acceleration पूछ रहा है, दोनों चीज करेंगे। चलिए स्टार्ट करते हैं। ये है v और ये है t, right. अब एक्सप्रेशन में हम पुट करते हैं, पहले ग्राफ हम लोग ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं, ये ग्राफ कैसे होगा। So t is equal to 0 पे अगर हम लोग t is equal to 0 करें तो यहाँ पे t is equal to 0 करेंगे तो Velocity कितना होगा, 40, ठीक है, ये 40 मीटर पर सेकेंड यूनिट ले लेंगे। T is equal to 1 पे अगर हम बात करें तो Velocity कितना हो जाएगा, आ, 5, तो ये 35 हो जाएगा, ठीक है, 5 चला जाएगा इसमें तो 35 होगा। कैलकुलेशन करके देखेंगे। T is equal to अगर 2 की बात करें तो दो दूना चार, चार पंचे बीस, तो t is equal to 2 पे Velocity कितना हो जाएगा हमारा 20, बीस माइनस बीस 20 मीटर पर सेकंड में। T is equal to 3 पे अगर हम बात करें तो तीन तिया नौ, नौ बचे पैंतालीस, तो माइनस फाइव, देखिए तीन तिया नौ, नौ बचे पैंतालीस तो माइनस फाइव, तो यहाँ पे t is equal to minus three पे जो है ये 1 हो गया, 2 हो गया, ये 3 हो गया। T is equal to 3 पे ये अब Velocity जो है निगेटिव चला जाएगा। इसका मतलब क्या है कि तीन सेकंड से पहले पहले इसका Velocity हो जाएगा जीरो। अगर t is equal to four अगर डाले तो ये कितना हो जाएगा, t is equal to four पे चार चौका सोलह, सोलह पंचे अस्सी, तो माइनस फोर्टी हो जाएगा, सो माइनस फोर्टी। तो ग्राफ को पहले हम लोग ड्रॉ करते हैं, ठीक है। चलिए ग्रीन ले लेते हैं। T is equal to zero पे Velocity कितना था, देखिए ये क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए जो है, क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए ये चीज नहीं, समझाने के लिए यहाँ पे, तो t is equal to zero पे चालीस, तो चालीस कहाँ है बच्चों, यहाँ पे है, so we can write here, red ही ले लेते हैं, समझ में आएगा। सो चालीस यहाँ पे है, ये चालीस, ठीक है, एक पॉइंट तो ये हो गया। दूसरा t is equal to one पे थर्टी फाइव, तो t is equal to one पे थर्टी फाइव, तो ये दस, आ, ये चालीस हो गया, दिस वन इज फोर्टी, तो थर्टी फाइव यहाँ पे कुछ होगा ऐसे, ठीक है, ये मैंने मार्क किया, ओके। सो ये हो गया पहला पॉइंट, ये हो गया चालीस पे, ये इसे हम लोग नहीं देखेंगे, गलत हो गया, ठीक है। T is equal to one पे thirty five, t is equal to two पे हो जाता है बीस, तो दस बीस, t is equal to two पे हो जाता है बीस, यहाँ पे हम लोग बीस डालेंगे, सो दिस इज ट्वेंटी, ओके। अब t is equal to three पे माइनस फाइव, तो ये दस है तो माइनस फाइव कहाँ पे होगा, यहाँ पे होगा, t is equal to three पे माइनस फाइव, ठीक है, तो ये हो गया। और t is equal to four पे minus forty, t is equal to four पे यहाँ पे कुछ ग्राफ आ जाएगा, ठीक है, ये पॉइंट, राइट। अब आप देखिए ग्राफ को हम लोग यहाँ पे ज्वाइन करते हैं ब्लैक लाइन से, तो ग्राफ कुछ ऐसा होगा। तो ये हमारा प्लॉटिंग ऑफ ग्राफ हो गया, हमने ग्राफ को प्लॉट कर लिया, ओके। जब हम प्लॉट कर लेते हैं तो अब हमें क्या निकालना था, ये ये चीज आ गया कि स्लोप की अगर बात करें यहाँ पे, तो स्लोप हमेशा क्या है, Velocity डिक्रीज हो रहा है तो स्लोप क्या हो रहा है, अगर स्लोप देखेंगे तो निगेटिव है, और स्लोप निगेटिव है तो स्लोप निगेटिव होगा तो इसका मतलब है acceleration हमेशा क्या होगा, इसका निगेटिव होगा। तो ग्राफ के स्लोप से हमें पता चल जाएगा यहाँ पे कि acceleration हमारा निगेटिव है। चलिए अब कह रहा है average acceleration in the time interval t is equal to zero से t is equal to two point zero, तो acceleration एवरेज, ठीक है, v final minus v initial divide by t final minus t initial, ठीक है। सो v final कितना है, t is equal to two पे twenty, t is equal to two पे है तो ये हो जाएगा twenty, so this is twenty minus v initial t is equal to zero पे कितना हो जाएगा forty, so this is forty. T final पे कितना हो जाएगा टाइम टू माइनस दो सेकंड पे बात करें one, so this is minus twenty over one. So acceleration average is equal to minus twenty meter per second square. I hope टू माइनस यहाँ पे जीरो होगा, कैलकुलेशन करेंगे टू आ जाएगा तो ये कट के हमारा दस आ जाएगा, so ten metre per second square. तो एवरेज acceleration अगर हम बात करें t is equal to यहां से लेके t is equal to two तक, यहां तक, मतलब इस ड्यूरेशन में ये जो आया एवरेज acceleration क्या हो जाएगा, minus ten metre per second. Meaning क्या है इसका, मीनिंग ये है कि ये जो है कॉर्ड, इस कॉर्ड का स्लोप अगर हम निकालेंगे तो माइनस टेन होगा, ठीक है, इस कॉर्ड का स्लोप अगर निकालेंगे तो माइनस टेन होगा। ओके, समझ में आ गया ये चीज। तो कॉर्ड का स्लोप ये एवरेज acceleration दे दिया। अब बात करते हैं यहाँ पे ग्राफिकल समझ में आ गया, t is equal to two पे, तो t is equal to one two, इस पॉइंट पे, पर्टिकुलर पॉइंट पे, इस पॉइंट पे स्लोप क्या होगा, ये स्लोप, ये तो कॉर्ड का स्लोप हो गया, ठीक है, और t is equal to two पे ये स्लोप क्या होगा जो कि हमारा इंस्टेंटेनियस acceleration दिखाएगा। तो यहीं से कर लेते हैं, acceleration instantaneous is equal to dv over dt। इसका मतलब है कि हमें डिफरेंशिएशन करना होगा किसका, एक्सप्रेशन का, जो कि 40 माइनस फाइव टी स्क्वायर है। So differentiation of 40 minus five t square, आप कैलकुलस में मैं डिफरेंशिएशन करवाया हूं, जाकर आप चेक करेंगे तो मिल जाएगा आपको, ठीक है। सो कांस्टेंट का डिफरेंशिएशन करेंगे, कांस्टेंट में कोई चेंजिंग नहीं होता, so this is zero minus five t square का डिफरेंशिएशन कितना हो जाएगा, टू इंटू टी, तो टोटल कितना हो गया माइनस टेन टी, ठीक, टेन टी। मतलब acceleration अगर इस, अगर कोई भी object v x is equal to forty minus five t square से मूव करता हो तो इसका acceleration माइनस टेन टी होगा किसी भी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे। इसका मतलब ये है कि ए जो है डिपेंड कर रहा है टाइम पे, तो ये कांस्टेंट acceleration यहाँ पे नहीं है। ओके, पहली बात तो ये, ये टाइम पे डिपेंड कर रहा है तो acceleration हर टाइम पे ये चेंज हो रहा है। तो जब भी कांस्टेंट acceleration नहीं होगा, हम लोग जो, जो मोशन, इक्वेशन ऑफ Motion निकाले हैं, v is equal to u plus a t, s is equal to u t plus half a t square, v square is equal to u square plus two a s, ये जो, uh, uh, इससे पहले हम लोग कैलकुलस से यूज करके जो इक्वेशन ऑफ Motion निकाले वो सारे के सारे कांस्टेंट acceleration के लिए है, ना कि वेरिएबल acceleration के लिए है। तो वो सब इक्वेशन वेरिएबल acceleration में यूज नहीं होगा, तो यहाँ पे हम लोग वो सब इक्वेशन यूज नहीं कर सकते, ध्यान में रखना है इस चीज, इस चीज को। Now determine कर acceleration at t is equal to two, तो t is equal to two पे acceleration t is equal to two पे क्या हो जाएगा बच्चों, minus ten into two, that is minus twenty metre per second square. इसका मतलब क्या, अगर हम पहले भी मैं, मैंने समझाया कि acceleration अगर मैं लिखता हूं यहाँ पे acceleration is equal to minus twenty metre per second square, इसका मतलब क्या है, तो माइनस तो निगेटिव साइन हो गया, ठीक है।
20 मीटर पर सेकेंड, मतलब ये हो गया स्पीड, ठीक है, अगर डायरेक्शन लेंगे तो Velocity इनटू इसको हम लोग अगर एस करें पर सेकेंड, इसका मतलब है कि acceleration हर सेकेंड में जो Velocity है हर सेकेंड में 20 मीटर पर सेकेंड से घट जाता है, ठीक है, हर सेकेंड, मतलब पहला सेकेंड में 20 मीटर घट जाएगा, फिर सेकंड, मतलब यहाँ पे जो कांस्टेंट है ये वेरिएबल acceleration है, तो acceleration का मीनिंग मैं यहाँ पे बता रहा हूँ, यहाँ तो वेरिएबल acceleration है, अगर कांस्टेंट acceleration होता तो इसका मतलब है हर सेकेंड में ये उतना ही से जितना acceleration या तो बढ़ जाता, प्लस साइन आता तो बढ़ जाता और माइनस साइन आता तो घट जाता, ठीक है। तो ये है average acceleration and instantaneous acceleration. जब भी आपसे पूछेगा ना इंटरवल के में acceleration, तो वो हमारा एवरेज acceleration हो जाता है। अगर किसी पर्टिकुलर पॉइंट ऑफ टाइम पे अरे जब वो एवरेज acceleration हो जाता है तो इसका मतलब है कि स्लोप ऑफ कोड जो वीटी ग्राफ निकालेंगे तो उसका जो कोड आएगा उसका जो स्लोप होगा वो पूछता है, पूछ रहा है। लेकिन जब instantaneous acceleration की बात आती है तो जो हम ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो किसी पर्टिकुलर इंस्टेंट पे ग्राफ के पॉइंट पे जो स्लोप आएगा that slope is instantaneous acceleration. पहले भी हम लोग डिस्कस कर लिए हैं, हम लोग एग्जाम्पल से यहाँ पे अभी एक बार फिर से डिस्कस कर लिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़ा सा ग्राफिकल क्वेश्चन है, ये भी बहुत ही शानदार क्वेश्चन है, मैच करना है। अब यहाँ पे कह रहा है match each V X V T graph given है विथ ए टी एक्स, तो एक तरफ वी टी ग्राफ है और एक तरफ A X T acceleration time graph है और मैच करना है। चलिए जी मैच करते हैं। अगर हम फर्स्ट ग्राफ को देखें Velocity टाइम ग्राफ को, तो इसका स्लोप क्या है बच्चों, कांस्टेंट है। टेन थीटा क्या है हमेशा कांस्टेंट है, क्यों? क्योंकि ये लीनियरली इंक्रीज कर रहा है, टेन थीटा कांस्टेंट है। अगर स्लोप कांस्टेंट है so dv over dt is equal to constant, और जो dv over dt है यही हमारा क्या होता है acceleration. तो acceleration क्या है हमारा कांस्टेंट है। कांस्टेंट कहने का मतलब एक फिक्स्ड नंबर हो जाएगा जो कि टाइम के साथ चेंज नहीं होगा। फर्स्ट केस में अगर देखें तो acceleration टाइम के साथ इंक्रीज कर रहा है, सेकंड केस में acceleration टाइम के साथ चेंज नहीं कर रहा, थर्ड केस में acceleration टाइम के साथ चेंज कर रहा है। सो फर्स्ट केस का ग्राफिकल टाइम के साथ जो चेंज नहीं करेगा वो ये हो जाएगा। ओके, नाउ अगर हम बात करें vx और t, तो इस केस में ध्यान से देखेंगे किसी भी पर्टिकुलर पॉइंट पे अगर acceleration निकालना होगा तो dv over dt करना होगा, और हर केस में हर पॉइंट पे acceleration क्या हो जाए, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ से स्लोप जो है कांस्टेंट नहीं है, रादर ये टाइम के साथ इंक्रीज हो रहा है। ये एक पैराबोलिक ग्राफ है, ध्यान से देखेंगे अगर हम ये इस तरह का ग्राफ लेते हैं तो ये पैराबोलिक ग्राफ होता है। So we can write है here v x is a function of t square, that is k into t square. T square का फंक्शन है, k कांस्टेंट हो जाएगा। सो Dv over dx, dv over dx, this is equal to k constant है into 2 into t, क्योंकि डिफ्रेंशिएट करेंगे t स्क्वायर को तो 2t हो जाएगा। थोड़ा सा आपको मेहनत करना होगा कैलकुलस में। So this is 2 into k, that is again constant k into t। मतलब ये कांस्टेंट k डैश कांस्टेंट है, इसका मतलब ये जो acceleration है डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है t का। सो टाइम के साथ acceleration इंक्रीज करेगा b वाले पार्ट में, और टाइम के साथ acceleration यहाँ पे इंक्रीज कर रहा है, मतलब लीनियर फंक्शन होगा, तो ये वाला ऑप्शन हो जाएगा यहाँ पे मैचिंग में। नाउ नेक्स्ट लास्ट क्वेश्चन है ये वाला, इसके लिए दोनों मैच हो गया तो ये होगा, बट इसको हम एक्सप्लेन कर लेते हैं। यहाँ से यहाँ तक इस पॉइंट तक हमारा क्या है, स्लोप कांस्टेंट है, acceleration कांस्टेंट होगा। चलिए जी कांस्टेंट हो गया acceleration, और यहाँ से इस पॉइंट से इस पोर्शन तक हमारा Velocity कांस्टेंट है, there is no change in velocity, magnitude में कोई चेंज नहीं हो रहा है, तो चूंकि चेंज नहीं होता acceleration क्या हो जाएगा जीरो, तो यहाँ से यहाँ तक जीरो हो जाएगा acceleration, सो इसका पार्ट ही हो जाएगा। तो इस तरह का मैचिंग वाला क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है एग्जामिनेशन में, जेईई मेंस में पूछ देता है या फिर जो इंजीनियरिंग एंट्रेंस एग्जामिनेशन है, नीट का एग्जामिनेशन है, उसमें पूछ दिया जाता है। लेवल धीरे धीरे हम लोग अपने क्वेश्चन का बढ़ाएंगे, थोड़ा सा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए अच्छा से बच्चों का, उसके बाद धीरे धीरे लेवल बढ़ाएंगे। चलिए आज के लिए इतना ही रखते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा, तो प्लीज लाइक का बटन जरूर दबा दे, चैनल को सब्सक्राइब कर ले, कंटेंट को शेयर करें, बेल आइकन बटन को जरूर दबा ले, जिससे कि जो भी वीडियो मैं बताऊँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। हैव ए नाइस डे, जय हिंद।